तो अगर आपको अपनी बैक का शेप V taper लाना है तो आपको इस एक्सरसाइज को अपनी वर्कआउट रूटीन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। सो हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ आप सभी का मेरे एक और नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं बैक वर्कआउट कवर करने जा रहा हूँ। मैं आपको बताऊँगा कि आपको अपने बैक वर्कआउट में क्या-क्या चीज़ें डालनी चाहिए जिससे आपकी बैक बहुत अच्छे से ग्रो करे। तो मैं एक और चीज़ आपको बता दूँ कि मैं जो ये अभी सीरीज़ डाल रहा हूँ, ये एक वर्कआउट सीरीज़ है जिसमें बिगनर्स को और इंटरमीडिएट जो लोग इस फील्ड में हैं उनको काफ़ी हेल्प मिलेगी मेरे इस दिए गए वर्कआउट सीरीज़ से। सो मैं आपको बता दूं कि मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूं, मैं आपको जो भी बताऊंगा अपने ट्रेनिंग एक्सपीरियंस की हेल्प से बताऊंगा। तो हमारी आज की सबसे पहली एक्सरसाइज है लैट पुल डाउन। तो सबसे पहले हम लोग को अपने बैक वर्कआउट में लैट पुल डाउन को करना है, क्योंकि इस एक्सरसाइज में हमारी बैक की ऑलमोस्ट सारी मसल्स कवर हो जाती हैं और जो मसल्स बहुत अच्छे से टारगेट नहीं होती हैं लैट पुल डाउन्स में, वो बाकी की एक्सरसाइज के लिए वार्मड अप हो जाती हैं, जिससे आपका बाकी के एक्सरसाइजेज में मसल माइंड कनेक्शन अच्छा रहता है। सो ये एक्सरसाइज मेनली टारगेट करती है आपकी आउटर लैट्स को और आपकी मिड बैक को। और इस एक्सरसाइज को करते समय आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी ग्रिप थंबलेस हो, क्योंकि अगर आप इस एक्सरसाइज में थंबलेस ग्रिप लेते हैं तो आप इसमें बहुत अच्छे से अपनी बैक को कॉन्ट्रैक्ट कर पाते हैं और आपका muscle mind connection thumbless grip की वजह से बहुत अच्छा हो जाता है आपकी बैक के साथ। और एक लास्ट चीज़ इसमें आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि आप बार को अपनी एल्बो से पुल करने की कोशिश करें, जिससे आपका मसल माइंड कनेक्शन आपकी आउटर लैट्स के साथ अच्छा होगा और आपको अच्छा कॉन्ट्रैक्शन और अच्छा एक्सपेंशन मिलेगा। सो हमारी दूसरी एक्सरसाइज है क्लोज ग्रिप रोइंग। तो इस एक्सरसाइज का मेन काम हमारी मिड बैक यानी हमारी रोम्बॉइड्स मसल को टारगेट करना होता है। तो जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है कि मैं इस एक्सरसाइज को बहुत ही कंट्रोल के साथ कर रहा हूँ ताकि मेरी मिड बैक में बहुत अच्छा स्क्वीज़ मिले, और जब मैं बार को यानी केबल को अपनी तरफ पुल कर रहा हूँ तो मैं उसको एक सेकेंड तक होल्ड करता हूँ ताकि जो कॉन्ट्रैक्शन है वो कुछ देर होल्ड रहे। और जब मैं उस केबल को आगे स्ट्रेच करता हूँ तो अपनी बॉडी को भी आगे की तरफ थोड़ा सा लीन करता हूँ ताकि मुझे एक अच्छा स्ट्रेच मिले अपनी आउटर लैट्स में। तो इस एक्सरसाइज के और पिछली एक्सरसाइज यानी लैट पुल डाउन्स के आपको 12 रेप्स के 3 सेट लगाने हैं। सो हमारी तीसरी एक्सरसाइज है केबल पुल ओवर। सो जब मैंने इस एक्सरसाइज को सबसे पहली बार किया था तो मेरे मसल माइंड कनेक्शन इस एक्सरसाइज में बिल्कुल ही ख़राब था, तो इस वजह से मैंने इसको अपने बैक वर्कआउट रूटीन में नहीं रखा। तो रिसेंटली 2 महीने पहले मैंने इसको अपने वर्कआउट रूटीन में ऐड किया है और मैं इसको थोड़ा सा स्लो परफॉर्म करता हूँ ताकि मेरा मसल माइंड कनेक्शन अच्छा बने। और मैं जैसा कि देखता हूँ कि ये एक्सरसाइज हमारी लोअर लैट्स को भी बहुत अच्छे से टारगेट करती है। तो अगर आपको अपनी बैक का शेप V taper लाना है तो आपको इस एक्सरसाइज को अपनी वर्कआउट रूटीन में ज़रूर ऐड करना चाहिए। और ध्यान रखें कि जब आप इस एक्सरसाइज में केबल को अपनी बॉडी की तरफ पुल करेंगे तो बहुत अच्छे से पुल करें ताकि आपकी बैक की सारी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो सके। और जब आप इसको रिलीज़ करें तो बहुत स्लो रिलीज़ करें ताकि स्ट्रेच भी आपको सारी मसल्स में और लोअर लैट्स में खास करके आपको बहुत अच्छा मिले। और इस एक्सरसाइज के भी आपको 12 रेप्स के तीन सेट लगाने हैं। सो, हमारी आज की चौथी और लास्ट एक्सरसाइज है डंबल रोइंग। तो ये एक ऐसी एक्सरसाइज है जिसमें आप अपना फॉर्म थोड़ा सा भी गलत करते हैं तो इस एक्सरसाइज का आपके बैक के लिए कोई भी मतलब नहीं रह जाएगा। तो इस एक्सरसाइज को अच्छे से परफॉर्म किस तरह से करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले जैसा कि आपको इस वीडियो में दिख रहा है कि आपको एक डंबल लेना है और एक फ्लैट बेंच लेनी है। तो फ्लैट बेंच पे आपको, जैसे अगर आपको लेफ्ट हैंड से डंबल रोइंग परफॉर्म करना है तो आपको अपना राइट हैंड बेंच पे रखना है और आपको अपना राइट नी भी उसी बेंच पे अच्छे से फिक्स करना है और आपका जो लेफ्ट लेग होगा वो बेंच से थोड़ा सा दूर होगा ताकि जब आप डंबल रोइंग परफॉर्म करें तो आपकी एल्बो आपके पैर से ना लड़े। और इस एक्सरसाइज में आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जब आप डंबल को अपनी बैक की तरफ पुल करेंगे तो आपको ट्राई करना है कि आप अपनी एल्बो से फोर्स लगाएं अपनी बैक की तरफ पुल करने में, ताकि आपको एक अच्छा माइंड मसल कनेक्शन मिले और इस एक्सरसाइज का पूरा बेनिफिट आप उठा सकें। सो मैं ये चाहता हूँ कि आप इन एक्सरसाइजेज़ को अपने बैक रूटीन में डालें और इन एक्सरसाइजेज़ का फ़ायदा उठाएं और अपनी V taper back रेडी करें। So if you like the video please hit the like button और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then build muscle, stay healthy.